नवश्कार आज आप सभी इस आईतिहासिक कालखन में सिक्षन जैसे महत्वपून दाइत्व से अपने आपको जोड रहे हैं इस बार लाल किले से मैंने विस्तार से बात की है कि कैसे देश के विकास में राष्ट्रिय चरीत्र की एहम भूमी का है आप सभी पर भारत की भावी पीड़ी को गड़ने उन्हें आधुनिक्ता में ढालने और नई दिशा देने की जिम्मेदारी है मैं मद्द प्रदेश के प्रात्पीक विद्यालें में नियुक्त होने वाले साड़े पांच हजार से जादा शिक्षक भाई बहनों को बहुत बहुत सुप्रावनाय देता हूँ मुझे बताया गया है कि पिछले तीन वर्षों में मद्द प्रदेश में करीब पचास हजार सिक्षकों की भरती हुई है इसके लिए राज्य सरकार भी बहुत बहुत बधाई की पात्र है साथियों आप सभी राष्ट्रिय सिक्षानीती को लागू करने में भी बड़ी भूमी का निभाने जा रहे हैं विक्सित भारत के संकल्प को सिद्ध करने की दिशा में राष्ट्रिय सिक्षानीती का बहुत बड़ा योगदान है इसमें पारमपारी ज्यान से लेकर भविश्य की टेक्नोलोजी तक को समान रुप से महत्व दिया गया है प्रात्मिक शिक्षा के खेत्र में नया पार्ठ करम भी तैयार किया गया है एक और बहुत बड़ा काम हुआ है मात्रू भाषा में पढ़ाई को लेकर अंग्रे जी न जानने वाले अनेको छात्रों को उनकी मात्रू भाषा में पढ़ाई ना करा कर एक तरह से उनके साथ बड़ा अन्याय किया गया था यह सामाजिक न्याय के विरुद्ध था अब इस अन्याय को भी हमारी सरकार ने दूर कर दिया है अब सलेबस में शेत्रिय भाषाओं की पुस्तकों पर बल दिया गया है देश की शिक्षा व्यवस्ता में यह बहुत बड़े बड़लाव का आधार मनेगा साथियों जब सकारात्मक सोच सही नियत पूर्ण निष्टा के साथ निर्णे होते हैं तो पूरा वातावरन सकारात्मक तासे भर जाता है अमरित काल के पहले वर्ष में ही दो बहुत बड़ी सकारात्मक खबरे आई है यह खबरें देश में कम होती गरीबी और बड़ती समरुद्धी का परिशे देती है निती आयोक की रिपोर्ट में आया है कि सिर्फ पांच साल के भीतर ही भारत में साड़े तेरा करोड भारतिय गरीबी रेखा से उपर आ गए है कुछ दिन पहले एक और रिपोर्ट आई है इस रिपोर्ट के अनुसार इस वर्ष फाइल होने वाली इंकम टेक्स रिटन की संक्या भी दूसरा महत्वकून संकेत दे रही है पिछले नव वर्षों में लोगों की आउसतन आय में भारी बढ़ोत्री हुई है आई टी आर के आंकडों के मुताबिक 2014 में जो आउसत आय एवरेज इंकम करीब 4 लाग रुपिय थी वो 2023 में बढ़कर 13 लाग रुपिय हो गई है भारत में लोवर इंकम ग्रुप से अपर इंकम ग्रुप में लोवर इंकम से अपर इंकम ग्रुप में जाने वालों के संख्या भी बड़ी है ये आंकडे उत्सा बढ़ाने के साथ साथ इस बात का यकीन भी दिलाते हैं कि देश के हर सेक्टर को मजबूती मिल रही है और रोजगार के अनेक नए आउसर बढ़ते ही चले जा रहे हैं साथियों आएकर रिटन के नए आकड़ों में एक और बात नोट करने वाली है वो ये कि देश के नागरिकों का अपनी सरकार पर भरोशा निरंतर बढ़ रहा है इस वजह से देश के नागरिक इमानदाली से अपना टैक्स देने के लिए आगे आ रहे हैं बड़ी संख्या में आ गया रहे हैं वो जानते हैं कि उसके टैस्टी पाई पाई देश के विकास में खर्च की जा रही है उन्हें साफ दिख रहा है कि 2014 से पहले जो अर्थ वबस्ता दुनिया में दस्वे नंबर पर थी वो आज पाँचवे नंबर पर पहुँच गई है देश का नागरिक वो दिन भूल नहीं सकता जब 2014 से पहले गोटालों और प्रस्टाचार का दौर था गरीब का हक उस तक पहुँचने से पहले ही लूट लिया जाता था आज गरीब के हक का पूरा पैसा सीधे उसके खाते में पहुँच रहा है साथ क्यों सिस्टिम से लिकेज रुकने का एक प्रणाम ये भी हुआ है कि सरकार गरीब कल्यान पर पहले से कहीं ज़्यादा खर्च कर पा रही है इतने बड़े पहमाने पर हुए इन्वेस्टमेंट ने भी देश के कोने कोने में रोजगार का निर्मान किया है जैसे एक उधारण कॉमन सर्विस सेंटर का है 2014 के बाद से देश के गाउं में पांच लाख नए कॉमन सर्विस सेंटर बने प्रते कॉमन सर्विस सेंटर आज कई कई लोगों को रोजगार दे रहा है यानि गाउं गरिब का कल्यान भी हुआ और रोजगार के मोके भी बने साथियों आज देश में सिक्षा काउशल विकास और रोजगार इन तीनों ही स्थरों पर दूर गामी निती और निर्णे के साथ अनेक विद इनिशिटिव लिए जा रहे हैं अनेक विद काम हो रहे हैं इस पंदरा अगस को मैंने लाल के लिए से पी-एम विश्व कर्मा योजना की भी गोशना की थी ये योजना भी इसी विजन का प्रतिमिम है हमारे विश्व कर्मा साथियों के पारंपारिक कौशल को 21 सदी की जरूरतों के मताबिक ढालने के लिए पी-एम विश्व कर्मा योजना बनाई गई है इस पर लगभग 13,000 करोड रुपे खर्श किये जाएंगे इस से 18 अलग-अलग तरह के हुनर से जो परिवार जुड़े हुए है ऐसे परिवारों को हर प्रकार की सहायत दी जाएगी उनको लाव होगा इससे समाज का वो वर्ग लाभानवित होगा जिनके महत्वकी चर्चा तो होती थी लेकिन उनकी स्थिती बहतर करने का कभी ठोस प्रयास नहीं किया गया विश्व कर्मा योजना के तहट लाभार्थियों को ट्रेनिंग के साथ ही आधुनिक टूल्स खरिद्दे के लिए वावचर भी दिये जाएंगे यानि पीएम विश्व कर्मा से युवाओं को अपना हुनर निकारने का और ज्यादा आउसर मिलेगा साथियों आज जो मानुभाव सिक्षक बन रहे हैं उनसे मैं एक और बात करूंगा आप सभी कड़ी मेहनत से यहां तक पहुँचे हैं आगे भी आप सीखते रहने की प्रवुत्ती जारी रखे आपकी मदद के लिए सरकार ने ओन लाइन लर्निंग प्लेटफॉर्म आई गौड कर्मियोगी तयार किया है इस सुविधा का जादा से जादा लाब उठाने का प्रयास करे मैं आपको और आपके परिवार के लोगों को इस नई सफलता के लिए इस नई यात्रा के लिए अब सपनों को सिद्ध करने का एक उत्तम अवसर मिला है तब अनेक अनेक शुपकामनाई देता हूँ बहुत बहुत बधाई देता हूँ धनिवाद